Hello friends, welcome back to Gargi classes. थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी, वो वीडियो एडिट भी नहीं हो पाया, तो इस वजह से मैंने वो जल्दी से थोड़ा एक बार तो वीडियो अपलोड कर दिया है। उसमें जो आर्टिकल हमारा जो बीच में रह गया था, जिसमें हम बात कर रहे थे कि चाइना ने क्लाइमेट चेंज के लिए अपने खुद के कमिटमेंट्स डिक्लेयर किए हैं। अभी तो जो सेवेंटी फिफ्थ वर्चुअल समिट कंडक्ट हुई थी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की, तो उसके पर्सपेक्टिव में इंडिया का क्या स्टैंड है, इंडिया अपने ट्रैक रिकॉर्ड पे किस तरीके से परफॉर्म करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो हम देख रहे थे <clears throat> सॉरी कि इलेक्ट्रिसिटी का जो सेगमेंट है उसमें आप देखोगे एनर्जी कंजम्पशन को हम बढ़ाना चाहते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी अपने आप में एक प्रॉमिसिंग सेक्टर अपने आप में है, ठीक है। तो नियर फ्यूचर में इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट हम उधर से पा सकते हैं। दूसरा, कॉस्ट कॉम्पिटिटिवनेस अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि हम कोल पे क्यों रिलाई कर रहे हैं अभी भी, क्योंकि सस्ती इलेक्ट्रिसिटी हमें अवेल हो जाती है। तो आने वाले टाइम पे धीरे धीरे जैसे जैसे सोलर फोटोवोल्टाइक जो प्लांट्स होते हैं या फिर पैनल्स होते हैं वो सस्ते होते जाएंगे, बैटरीज़ की कॉस्टिंग रिड्यूस हो जाएगी, तो ऑटोमेटिकली रिन्यूएबल एनर्जी पे रिलाई करना शुरू कर देंगे हम। तो आप ये देख सकते हो, ये जो कॉस्ट इफेक्टिवनेस है या फिर ज़ीरो कार्बन का जो हम ऑप्शन पे हम जाने की कोशिश कर रहे हैं, इसकी एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई दिखाई देगी। और अगले दशक में आप देखोगे इंडिया लगातार इस क्लाइमेट चेंज के लिए कहीं ना कहीं इन अपने खुद के जो कहते हैं ना कि जो एमिशन है उसको मिनिमाइज़ करने की कोशिश पूरी करेगा। आने वाले टाइम पे एक ट्रांजिशनल फेज देखा जाएगा आने वाले दस, दस, दस सालों में, और आप एक रैपिड सिनर्जी देखोगे जिसमें इस सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ को भी कहीं ना कहीं एक स्पेस मिलता हुआ दिखाई देगा इंडिया में, ठीक है। दूसरी तरफ हम देखें क्लाइमेटिक को बेनिफिट्स के बहुत सारे फ़ायदे, मतलब क्लाइमेटिक को बेनिफिट्स भी हम देख पाएंगे। कैसे? देखो कि अगर कोई भी एक्शन बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेड है, बहुत सारे वाइटल सेक्टर्स हमारे पास में, जहाँ पर हम सस्टेनेबल एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ हो जाएगी। इलेक्ट्रिसिटी अगर आप प्रोड्यूस कर रहे हो तो वो भी डीकार्बोनाइजेशन बेस्ड है, तो उसकी वजह से भी क्या होगा कि आपको यहाँ पर एमिशंस कम होंगे, तो आपके क्लाइमेट चेंज का कंट्रोल हो गया। दूसरा, ट्रांसपोर्टेशन या फिर कोई भी व्हीकुलर एक्टिविटीज़ हो रही है, वहाँ पर हम फ्यूल बेस्ड व्हीकल्स को रिप्लेस कर दिया जाए और इलेक्ट्रिकल सिस्टम पे चलने वाले व्हीकल्स का यूज़ करें तो एमिशन भी कम हो गया, एम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट हो गया। लो टेम्परेचर हीटिंग अप्लायंसेज या एप्लीकेशंस की बात करें इंडस्ट्री में, वो भी कहीं ना कहीं हम रिन्यूएबल एनर्जी बेस्ड ही शुरू कर दें तो कितना फ़ायदा हो जाएगा। रही सही में हम हमारी मदर नेचर को भी प्रोटेक्ट करने में सक्सेसफुल हो जाएंगे, क्योंकि अभी फॉसिल फ्यूल जो है वो कहीं ना कहीं हम अर्थ की इंटीरियर से ही निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इससे एक फ्यूल इंपोर्ट पे भी हम कहीं ना कहीं हमारे रिलायंस को कम कर पाएंगे।
इसके अलावा हम देखें तो अर्बन फॉरेस्ट्री पे भी ध्यान दिया जा सकता है। अभी आप देखते हो कि एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन कितना ज़्यादा हो रहा है सिटीज़ में, क्योंकि आप देखोगे बहुत सारे पैसेज में अर्बनाइजेशन लगातार होता जा रहा है, लोग गाँव को छोड़ के सिटीज़ में आ रहे हैं, तो वहाँ पर फॉरेस्ट एरिया है उसको कहीं ना कहीं काटा जा रहा है, ख़त्म हो रहा है, ठीक है। तो उस रीजन को हम क्या कर सकते हैं, उन जिन जिन पैचेज में जहाँ जहाँ पर भी स्पेस दिखाई दे रहा है वहाँ वहाँ पर फॉरेस्ट्री को रिवाइव कर किया जा सकता है। कुछ क्रूशियल इकोसिस्टम्स हैं वहाँ पर, जैसे उनको अगर रिस्टोर कर देंगे वहाँ पर फॉरेस्ट को तो एयर क्वालिटी है वो भी अच्छी हो जाएगी। सिटी में जो क्लाइमेटिक इवेंट्स बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम होते हैं, जैसे आपको पता होगा हीट आइलैंड का कॉन्सेप्ट आता है सिटीज़ के लिए, बोला जाता है कि जंगल्स ऑफ कॉन्क्रीट, तो वो चीज़ें जो हैं वो कहीं ना कहीं टैकल होती हुई दिखाई दे सकती हैं। दूसरा आप देखोगे इंटरमिटेंट और रैपिड रैपिड अर्बनाइजेशन है, उसकी वजह से फॉरेस्ट एरिया भी कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो उसको हम जो छोटे मोटे जितने भी पैचेस सिटीज़ के बीच में आप देखते हो, चाहे आप दिल्ली में रहते हो या फिर कोई भी सिटी में रहते हो, कि जो गवर्नमेंट की खुद की लैंड है वहाँ पर चारों तरफ से तो आपको मतलब मकान ही मकान दिखाई देंगे, बहुत सारी बिल्डिंग्स दिखाई देंगी और बीच में बड़ा सा एक बेल्ट आता है जहाँ पे केवल फॉरेस्ट्री फॉरेस्ट है, तो वहाँ पर आप फॉरेस्ट एक्टिविटीज़ को अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो। इससे क्या होगा, वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी भी कंजर्व होना शुरू हो जाएगी, हम ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट को भी रिड्यूस कर सकते हैं इसके बेसिस पे। और डेवलपमेंट जो है वो कहीं ना कहीं बायोडाइवर्सिटी और डेवलपमेंट दोनों हैंड इन हैंड, वही बात कि एनवायरनमेंट और डेवलपमेंट एक दूसरे के ऑपोजिट नहीं है, ये एक दूसरे को सप्लीमेंट करते हैं आज के टाइम पे अगर देखा जाए तो। तो डेवलपमेंट को हम देखें, जिस जगह पे आज इंडिया खड़ा है तो आने वाले दशक में इंडिया अपनी खुद की एक इकोनॉमिक ग्रोथ भी रजिस्टर करना चाहता है, तो दूसरी तरफ क्लाइमेट एक्शंस के लिए भी इंडिया बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड है, जहाँ पे सोशियो इकोलॉजिकल वेलबींग भी इंश्योर होनी ज़रूरी है। ठीक है, तो इंडिया ज़रूर ध्यान दे हमारे अपने खुद के डोमेस्टिक डेवलपमेंट पे कि कैसे भी करके खुद को इंटरनेशनल प्रेशर के अंडर में आकर के नहीं, अपनी खुद की डोमेस्टिक डिमांड्स, डोमेस्टिक नीड्स के अकॉर्डिंग काम करें और इंटरनेशनली भी अगर नेगोशिएट करें तो खुद के इंटरेस्ट को पहले रखें, पर हाँ खुद के काम अच्छे से करता हुआ आगे बढ़े, जो कि इंडिया अभी करंटली कर भी रहा है। हम देख रहे हैं कि डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ के लिए भी कहीं ना कहीं रिलैक्सेशन मिल रहा है, तो दूसरी तरफ एनवायरमेंटल या क्लाइमेट चेंज के लिए जो इंडिया ने कमिट किया है पेरिस क्लाइमेट चेंज के अंडर, तो उनको भी कहीं ना कहीं इंडिया परस्यू करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर इंटरनेशनल नेगोशिएशंस के लेवल पे देखें तो इंडिया को एक इनिशिएटिव लेना चाहिए, एक नैरेटिव लाना चाहिए, डिस्कशन करवाना चाहिए, डायलॉग स्टैब्लिश करने की ज़रूरत है, जिससे कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उसको कहीं ना कहीं कमिटमेंट्स के लिए कहीं ना कहीं खींच के लेकर के आए। ठीक है, जैसे आज पेरिस एग्रीमेंट कर तो लिया, बट यूएसए का विड्रॉ करना और उन क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट्स पे रियल में जो होना चाहिए ग्राउंड लेवल पे काम, आप देख सकते हो जी ट्वेंटी कंट्रीज़ में केवल इकलौता इंडिया है जो अच्छे से परफॉर्म कर रहा है इन सारे क्लाइमेट चेंजेस को कंट्रोल करने के लिए जो भी स्टेप्स होते हैं उनमें, तो बाकी 19 को भी तो कहीं ना कहीं प्रेशर बना सकता है। तो इसी तरीके से जी ट्वेंटी की देखो प्रेसिडेंटशिप आ रही है इंडिया के पास में आप देखोगे 2022 में, तो इंडिया यहाँ पर अपना एक इंपॉर्टेंट शेयर रोल प्ले कर सकता है कि कैसे भी करके दो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे टेम्परेचर रखा जाए अगर ग्लोबल वार्मिंग का पॉइंट देखा जाए as compare to pre industrial period. ठीक है, तो इस तरीके से डिस्कशन अब ख़त्म होता है। और आप ज़रूर, मैं आपको जो पहला वीडियो है मेन वीडियो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर भी कर रहा हूँ और उस वीडियो के एंड में भी आपको पता पड़ जाएगा, आप आराम से देख लेना। ठीक है, तो चलिए ठीक है, thank you very much for watching this video.